Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो फ्रेंड्स, चलिए आज आपको बताते हैं इस वीडियो में hostel superintendent recruitment के बारे में। छात्रावास अधीक्षक के 300 पदों पर जो भर्ती जारी हुई है, ये जो भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन, सारी डिटेल्स हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो hostel superintendent recruitment 2024 के बारे में जानने के लिए हमारा ये वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो hostel superintendent recruitment 2024। छात्रावास अधीक्षक 300 पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस भर्ती का नोटिफिकेशन आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से जारी किया गया है। जारी किए गए नोटिफिकेशन के अनुसार छात्रावास अधीक्षक के 300 पदों को भरा जाएगा। इन पदों को भरने के लिए ऑनलाइन फॉर्म मांगे गए हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा हमने बताया कि हॉस्टल सुपरिटेंडेंट के लिए जो नोटिफिकेशन जारी हुई है, उस नोटिफिकेशन के आधार पर हॉस्टल सुपरिटेंडेंट के पोजीशंस के लिए 300 पदों को भरा जाने वाला है। 300 पदों को भरने के लिए 300 कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाएगा। इस रिक्रूटमेंट के लिए एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन तरीके से मांगा गया है। तो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म करने से संबंधित अधिक जानकारी वीडियो में आगे बताई जा रही है। वीडियो में हम आगे एप्लीकेशन फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन जैसे age limit, educational qualification, application form apply करने का तरीका, ये सब कुछ हम इस वीडियो में आगे बताने वाले हैं। तो हमारा वीडियो देखते रहिएगा। तो फ्रेंड्स, अब जानते हैं रिक्रूटमेंट की इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में। तो आवेदन फॉर्म भरने की जो महत्वपूर्ण तिथियां है उसके बारे में जानें तो छात्रावास अधीक्षक के 300 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन फॉर्म ऑनलाइन तरीके से मांगे गए हैं। ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 31 मार्च 2024 रखी गई है। वहीं इस रिक्रूटमेंट की जो स्टार्ट डेट है, यानी एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो शुरू होने की तिथि है वो 1 मार्च 2024 है। तो जो भी कैंडिडेट्स इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो सभी इस टाइम लिमिट को ध्यान में रखकर, यानी 1 मार्च 2024 से 31 मार्च यानी 31 मार्च 2024 तक अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर दे, क्योंकि इस टाइम लिमिट के बाद ऑनलाइन पोर्टल बंद कर दिया जाएगा और किसी भी तरह के एप्लीकेशन फॉर्म स्वीकार नहीं किए जाएंगे। इसलिए पात्र एवं इच्छुक candidates application form official website के माध्यम से भर ले।
Friends, अब आपको बताते हैं रिक्रूटमेंट की एज लिमिट क्या रखी गई है उसके बारे में। तो हॉस्टल सुपरिटेंडेंट के पदों पर भर्ती के एप्लीकेंट्स के लिए मिनिमम एज लिमिट 21 इयर्स रखी गई है। वहीं एज की गणना 1 जनवरी 2023 को आधार मानकर की जाएगी। सरकारी नियम अनुसार आरक्षित वर्गों को अधिकतम आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी। यानी फ्रेंड्स, इस रिक्रूटमेंट के लिए मिनिमम एज लिमिट 21 ईयर रखी गई है। मिनिमम एज 21 इयर्स है। तो जो भी कैंडिडेट 21 इयर्स या उससे ज़्यादा की एज रखते हैं वो सभी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आरक्षित वर्ग के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एज लिमिट में जो छूट छाट दी जाती है वो सरकारी नियम अनुसार दी जाएगी। अब देखते हैं रिक्रूटमेंट की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है उसके बारे में, यानी कि इस रिक्रूटमेंट के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या निर्धारित की गई है वो देखें तो हॉस्टल सुपरिटेंडेंट पदों पर भर्ती के एप्लीकेंट के लिए शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त विद्यालय से 12वीं या उसके समतुल्य परीक्षा उत्तीर्ण रखी हुई है। इसके अलावा अभ्यर्थी आधिकारिक नोटिफिकेशन में उपलब्ध करवाई गई जानकारी चेक करके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की लिंक वीडियो के लास्ट में उपलब्ध करवा दी गई है। यानी फ्रेंड्स, इस रिक्रूटमेंट के लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखी गई है वो किसी मान्यता प्राप्त विद्यालय से 12th पास रखी गई है या उसके समान कोई परीक्षा उत्तीर्ण हो तो वो क्वालिफिकेशन रखी गई है। यानी जो भी कैंडिडेट 12th पास है या उसके समतुल्य कोई परीक्षा में पास है तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस के अलावा जो ये रिक्रूटमेंट की क्वालिफिकेशन के बारे में मोर इन्फॉर्मेशन नोटिफिकेशन में दी गई है तो आप वहाँ से भी जाकर चेक कर सकते हैं। तो जो नोटिफिकेशन है वो वीडियो के लास्ट में हमने बताने वाले हैं। और जो ऑफिशियल वेबसाइट है ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने की वो भी हम वीडियो के लास्ट में बताने वाले हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स, आवेदन फॉर्म कैसे भरना है, यानी कि इस रिक्रूटमेंट के लिए एप्लीकेशन प्रोसेस क्या रखी गई है। तो हॉस्टल सुपरिटेंडेंट पदों पर भर्ती का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से भरने के लिए ये स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तो जो भी कैंडिडेट्स को नहीं पता है कि हॉस्टल सुपरिटेंडेंट रिक्रूटमेंट के लिए अपना एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है तो वो हमारे बताए ये स्टेप्स फॉलो करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको आधिकारिक वेबसाइट पर जाना है, उसके बाद एडवर्टाइजमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। वहां पर भर्ती का नोटिफिकेशन PDF file के माध्यम से दिया गया है, उसे डाउनलोड कर लेना है। नोटिफिकेशन में दी गई संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। संपूर्ण जानकारी चेक करने के बाद में अप्लाई ऑनलाइन के लिंक पर क्लिक करना है। मांगी गई संपूर्ण जानकारी ऑनलाइन अपलोड करनी है। आवेदन फॉर्म पूर्ण रूप से भर लेने के बाद में अपनी कैटेगरी के अनुसार ऑनलाइन आवेदन शुल्क का भुगतान करना है और फॉर्म को सबमिट कर देना है। इस फॉर्म का एक प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रख लेना है। तो फ्रेंड्स, जैसा हमने बताया, एक बार फिर आपको सारे स्टेप्स बता देते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि एप्लीकेशन फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले आपको इस रिक्रूटमेंट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाना है। ये ऑफिशियल वेबसाइट हम वीडियो के लास्ट में बताने वाले हैं, तो आप वहां से भी नोट कर सकते हैं। फिर उस नोटिफिकेशन में उस वेबसाइट पर जाने के बाद आपको एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कर लेना है। वहाँ पर रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल नोटिफिकेशन दी गई होगी, उस नोटिफिकेशन को PDF file में दिया गया होगा, तो उसे डाउनलोड कर लेना है और उस नोटिफिकेशन में दी गई सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से चेक कर लेनी है। फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में हम ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी बताने वाले हैं, तो आप वहां से भी सारी इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। फिर सारी इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद आप अगर आपकी क्वालिफिकेशन रिक्रूटमेंट की क्वालिफिकेशन से मैच कर रही है तो आपको अप्लाई करने के लिए अप्लाई ऑनलाइन के लिंक पर क्लिक कर लेना है। फिर आपको अप्लाई ऑनलाइन के लिंक पर क्लिक करने के बाद वहां पर एक एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होगा। उस एप्लीकेशन फॉर्म में मांगी गई सारी इन्फॉर्मेशन जैसे आपका नाम, आपकी एज, आपका एड्रेस, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से जुड़ी सारी जानकारी या फिर आपकी अदर कोई इन्फॉर्मेशन, ये सब कुछ वहाँ पर पूछा गया होगा, वो आपको अच्छे से सही सही भर लेना है। साथ ही जो नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स मांगे गए होंगे वो भी आपको फॉर्म के साथ अपलोड कर देना है। फिर अपनी कैटेगरी के अनुसार एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है और इस फॉर्म को सबमिट कर देना है। फ्रेंड्स, एक बात खास याद रखें कि इस एप्लीकेशन फॉर्म की एक प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास ज़रूर रख ले ताकि इन फ्यूचर वो आपको काम आ सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब जानते हैं इस रिक्रूटमेंट की इम्पोर्टेंट लिंक्स के बारे में कि कौन सी लिंक्स इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई करने के लिए काम आ सकती हैं। तो सबसे पहले रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में जानें तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट vyapam.cgstate.gov.in/node है। इस वेबसाइट पर जाकर आप एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाकर।
और जो अप्लाई करने की लिंक है वो भी हमने यहाँ बता रहे हैं, तो वो लिंक है vyapam online.cgstate.gov.in online। तो फ्रेंड्स, ये लिंक का यूज़ करके आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब आगे देखते हैं इस रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। तो ये है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जिसके आधार पर हमने ये पूरा वीडियो बनाया है, यानी हमारा ये वीडियो फेक नहीं है। इस नोटिफिकेशन के आधार पर हमने ये वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन बताई है। तो आप यहाँ से ये इन्फॉर्मेशन देखकर अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं वो 31 मार्च से पहले अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर दे, ताकि वो भी इस रिक्रूटमेंट का हिस्सा बन पाए, क्योंकि इसके बाद 31 मार्च के बाद कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म स्वीकार नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसके बाद ऑनलाइन पोर्टल बंद कर दिया जाएगा और कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो friends, I hope you like our video, and if you like our video then please like, share and subscribe our channel. ये जो hostel superintendent की जो रिक्रूटमेंट है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन हमने इस वीडियो में बताई। I hope ये आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर हमारा वीडियो पसंद आया है तो अभी लाइक शेयर कर दे और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेशंस, ऐसे ही रिक्रूटमेंट्स के बारे में आपको जानकारी पहुंचा सके और हमें भी थोड़ा मोर बूस्ट मिल सके। Thank you for watching. Stay tuned for more videos. Thank you.